हेलो गाइस, मैं हूं jay choudhary और भाई ये है Maruti Suzuki New baleno का top model Alpha blue colour में। Top model में आपको बहुत ही बढ़िया बढ़िया features मिल रहे हैं। इसमें कुछ ऐसे features भी मिल रहे हैं जो इस सेगमेंट में पहली बार मिलेंगे, सबके बारे में बात करेंगे। पुरानी baleno से इसमें काफ़ी सारे चेंजेस भी करें, जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रंट लुक भी थोड़ा बहुत चेंज करा है, शार्प डिज़ाइन दिख रही है और हेडलैम्प्स ग्रिल वगैरह में भी चेंज करा है, सबके बारे में बात करेंगे। और भाई पुरानी baleno से इस कार का मुझे लुक और बढ़िया लगा, आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। और ये कार है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन रहता है और आपको गाड़ी में सिक्स कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, blue, red, white, grey, silver और बेज कलर। तो दोस्तों वॉक राउंड स्टार्ट करते हैं फ्रंट से और हेडलैम्प्स पर चले तो इसकी डिज़ाइन भी चेंज करिए। यहाँ पर डीआरएल मिल जाती है और हेलोजन में टर्न इंडिकेटर्स और एलईडी प्रोजेक्टर लाइट्स मिल जाती है। नीचे फॉग लैम्प्स भी एलईडी में मिल जाते हैं। यहाँ क्रोम फिनिश दे रखी है और ये स्किड प्लेट और ये है कार की ग्रिल। इसकी डिज़ाइन में भी चेंज करा है, फुल ब्लैक में है और यहाँ क्रोम फिनिश मिल जाती है। पुरानी baleno जैसा कंटिन्यू रखा गया है। बीच में बड़ा सा सुजुकी का लोगो और यहाँ फ्रंट कैमरा दे रखा है। 360 डिग्री कैमरा ऑफर करा है Top Model में। ये भी इस सेगमेंट में देना बहुत ही बढ़िया चीज़ है। बाकी यार भाई फ्रंट लुक तो एक नंबर लग रहा है। तो अब बोनट ओपन करके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो कार में सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन है, 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर के साथ में पेट्रोल इंजन, जो प्रोड्यूस करता है 90 B H P of power and 113 N M of torque. और माइलेज भी कार का बेहतर करा है, 22 किलोमीटर पर लीटर के आसपास है। और मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों का ऑप्शन मिल जाता है Top Model में। सिर्फ base model में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन नहीं मिलता है, बाकी सारे वेरिएंट्स में मिल जाएगा। 4 वेरिएंट्स आते हैं कार में, सिग्मा, डेल्टा, जेटा और ये वाला अल्फ़ा। और प्रॉपर इंसुलेशन भी दे रखा है, केबिन में इंजन नॉइस नहीं आती है। और भाई बोनट के अंदर जो कलर है वो बॉडी कलर से थोड़ा अलग लग रहा है। और भाई कार की बिल्ड क्वालिटी पुरानी baleno से और बेहतर कर दी है। 50 केजी के आसपास इसका कर्ब वेट बढ़ा है, हाई स्ट्रेंथ स्टील इसमें यूज़ करा है। और भाई कार में 6 एयरबैग्स मिल जाएंगे और कुछ सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं, ABS with EBD, ESP, hill control, traction control और डिफॉगर वगैरह और भी फीचर्स मिल जाते हैं। बाकी भाई देखते हैं कि ग्लोबल एनकैप रेटिंग में ये कितने स्टार लाती है। तो दोस्तों अब चलते हैं साइड लुक पर। तो ज़्यादा चेंजेस नहीं दिख रहे हैं पुरानी baleno से। और डायमेंशंस देख सकते हैं आप स्क्रीन पर।
और ग्राउंड क्लियरेंस पुरानी baleno जितना ही है और 2520 mm का व्हील बेस मिल जाता है। और O R V M electrically adjustable और फोल्डेबल दोनों हैं। इस पर टर्न इंडिकेटर दे रखा है, नीचे कैमरा और यहाँ क्रोम फिनिश मिल जाती है स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। और डोर हैंडल्स भी क्रोम में मिल जाते हैं और रिक्वेस्ट सेंसर भी दे रखा है। और टायर्स पर चले तो अलॉय व्हील्स की डिज़ाइन थोड़ी बहुत चेंज करिए। 16 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। टायर साइज़ है 195 बाई 55 आर सिक्सटीन और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स मिल जाते हैं और रियर में ड्रम ब्रेक्स। बाकी A B C pillars black में दे रखे हैं। तो भाई ये है रियर प्रोफाइल का लुक। रियर में भी थोड़ा बहुत चेंजेस ही करा है। टेल लैम्प्स पर चलें तो इनकी डिज़ाइन में चेंज करा है और एलईडी टेल लैम्प्स मिल जाते हैं। साथ में हेलोजन में टर्न इंडिकेटर्स, यहाँ baleno की बेजिंग, इसकी डिज़ाइन में भी चेंज करा है। और यहाँ क्रोम फिनिश पुरानी baleno में भी आती थी ये। यहाँ सुजुकी का लोगो, यहाँ रियर कैमरा, बाकी वाइपर डिफॉगर, यहाँ स्टॉप लैम्प और स्पॉइलर और रूफ पर पावर एंटीना, यहाँ nexa की बेजिंग, बम्पर पे टू रिफ्लेक्टर्स और फोर पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। तो अब बूट ओपन करते हैं। यहाँ भी रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, हाइड्रोलिक सिस्टम के साथ में मिल जाता है टेलगेट। और ये पार्सल ट्रे अभी यहाँ अटैच है, इसे रिमूव भी कर सकते हैं। और ये बूट स्पेस 318 लीटर्स की मिलती है, काफ़ी डीप बूट स्पेस है, पर पुरानी baleno से बूट स्पेस थोड़ा सा कम करा है। इससे आपको सेकेंड रो में और ज़्यादा स्पेस मिल जाती है। यहाँ टूल किट वगैरह दे रखी है, केबिन लैंप मिल जाता है, ये भी बढ़िया चीज़ है। और इसके नीचे स्पेयर टायर मिल जाता है, ये स्टील व्हील है पर ये 15 इंच का टायर है। तो ये है कार की की दो रिमोट कीज मिल जाती है, इसमें दो बटन दे रखे हैं, लॉक और अनलॉक का बटन। तो भाई अब दिखाते हैं आपको इंटीरियर। तो ये है फ्रंट डोर का लुक। डोर काफ़ी वाइड ओपनिंग है, गाड़ी में से चढ़ने उतरने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये क्रोम फिनिश में इनसाइड डोर हैंडल और यहाँ कंट्रोल्स के आसपास पियानो ब्लैक फिनिश दे रखी है। और ये ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, ये सेंट्रल लॉकिंग का बटन, बाकी पावर विंडो के स्विचेस, ड्राइवर साइड का ऑटो डाउन अप मिल जाता है, बाकी नॉर्मल। और यहाँ नेवी ब्लू कलर में सॉफ्ट टच ऑफर करा है लेदर में, नीचे बोतल होल्डर और कुछ स्पेस और स्पीकर और हाइट एडजस्टमेंट अवेलेबल है ड्राइवर सीट की।
और डुअल टोन इंटीरियर मिलता है ब्लैक और नेवी ब्लू कलर में। अभी लाइट्स ज़्यादा पड़ रही है यहाँ पर, इसलिए अच्छे से दिख नहीं रहा है। फिलहाल कार के अंदर चलते हैं। तो लेदर रैप्ड स्टीयरिंग मिलती है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट इसमें अवेलेबल है। डी कट स्टीयरिंग मिलती है, यहाँ ग्लॉसी फिनिश दे रखी है। यहाँ इंफोटेनमेंट के लिए वॉल्यूम कंट्रोल्स मिल जाते हैं और नीचे कॉलिंग कंट्रोल्स और ये सुजुकी का लोगो। यहाँ क्रूज कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये हेडलाइट के कंट्रोल्स, लेफ्ट हैंड साइड में वाइपर के कंट्रोल्स और ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यहाँ मिल जाता है स्पीडोमीटर, एमआईडी और आरपीएम मीटर। एमआईडी में बेसिक इन्फॉर्मेशन दिख जाती है, टाइम, फ्यूल, रेंज, एवरेज वगैरह। और यहाँ ऊपर हेडअप डिस्प्ले मिल जाती है, जो इस सेगमेंट में पहली बार किसी ने दी है। अभी इसे पॉपअप करते हैं। जैसे ही आप कार स्टार्ट करते हैं ये पॉपअप हो जाती है। इसमें भी आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, स्पीड, टाइम, आरपीएम वगैरह। नाइट के लिए ये बहुत सही चीज़ है। और अगर आपको इसे यूज़ में नहीं लेना है तो इसे क्लोज़ भी कर सकते हैं बटन से। यहाँ एक ऐसी वेंट मिल जाता है, यहाँ सिल्वर फिनिश और यहाँ head up display on off करने का स्विच मिल जाता है और उसकी ब्राइटनेस को कंट्रोल करने के लिए यहाँ स्विच दे रखे हैं। यहाँ 360 degree camera, idle start stop button और ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन दे रखा है। और यहाँ हेडलैम्प लेवलर और यहाँ इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन दे रखा है। और भाई इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो 9 इंच की स्क्रीन मिल जाएगी। इसमें आपको Apple CarPlay, Android Auto, radio, Bluetooth सब मिल जाता है। इसमें सुजुकी कनेक्ट भी दे रखा है और भाई 360 डिग्री कैमरा मिल जाता है। ये सही चीज़ है, इस सेगमेंट में ये पहली बार किसी ने दिया है। और यहाँ आपको टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं और ये टू ए सी वेंट्स, ये हैजार्ड लैम्प का स्विच। और नीचे चलें तो भाई ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। ये भी भाई मस्त चीज़ है, ये आपको कार के base model में भी मिल जाएगा। Big thumbs up for this. और यहाँ कुछ बटन्स मिल जाएंगे और यहाँ यूएसबी पोर्ट और 12 वोल्ट का सॉकेट और 2 कप होल्डर्स मिल जाते हैं और कुछ स्टोरेज स्पेस। और ये 5 speed gear knob, manual transmission, automatic transmission का भी ऑप्शन रहता है। यहाँ भी सिल्वर फिनिश मिल जाती है। और ये हैंड ब्रेक और यहाँ आर्म रेस्ट मिल जाता है। इसके अंदर कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। कूल्ड बॉक्स है क्या ये? नहीं, कूल्ड बॉक्स नहीं है।
और ये स्लाइड भी हो जाता है। तो ये है ड्राइवर साइड का सनशेड। यहाँ वेनिटी मिरर और लैम्प दोनों मिल जाते हैं। और यहाँ केबिन लैम्प्स हेलोजन में और ऑटो डिमिंग आईआरवीएम मिल जाता है, ये भी बढ़िया है भाई। और ये को ड्राइवर का सनशेड, यहाँ भी वेनिटी मिरर और लैम्प दे रखा है। और यहाँ ग्रेब हैंडल मिल जाता है, यहाँ एक एसी वेंट और ये ग्लव बॉक्स, ठीक ठाक इसमें स्पेस मिल जाती है। तो भाई अब चलते हैं सेकेंड रो में। तो ये है रियर डोर का लुक, ये भी काफ़ी वाइड ओपनिंग है। यहाँ पर भी पियानो ब्लैक फिनिश दे रखी है, पावर विंडो का स्विच और यहाँ भी सॉफ्ट टच दे रखा है लेदर में। नीचे बोतल होल्डर और कुछ स्पेस, स्पीकर, क्रोम में इनसाइड डोर हैंडल। तो भाई अब चलते हैं अंदर। तो फ्रंट सीट अभी मैंने अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर रखी है, बढ़िया नी रूम मिल रहा है, थाई सपोर्ट भी ठीक है, अच्छा हेडरूम मिल जाता है। बाकी सेकेंड रो में तीन लोग बड़े ही आराम से बैठ सकते हैं, सीट्स भी कंफर्टेबल है, स्पेस भी बढ़िया है, टू एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। और ऐसा कुछ है रियर का लुक। यहाँ ग्रेब हैंडल दे रखा है और यहाँ रूफ पर लैंप हेलोजन में, यहाँ भी ग्रेब हैंडल मिल जाता है विथ हुक। यहाँ नीचे टू एसी वेंट्स मिल जाते हैं और एक यूएसबी पोर्ट और एक टाइप सी पोर्ट और यहाँ भी कुछ स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। और ऐसा कुछ है डैशबोर्ड का लुक सेकेंड रो से। तो सेकेंड रो की सीट सिक्सटी फोर्टी रेशियो में फोल्ड हो जाती है। यहाँ लीवर दे रखा है, इसे पुल करके फोल्ड करते हैं, कुछ इस तरह से फोल्ड हो जाती है। दूसरी सीट भी फोल्ड करते हैं तो दोनों सीट्स कुछ इस तरह से फोल्ड हो जाती है। बढ़िया कार्गो एरिया मिल जाता है। एक बार आपको बैक से भी दिखा देते हैं। बढ़िया बूट स्पेस मिल जाती है सीट्स फोल्ड करने के बाद। तो भाई ये था new baleno का टॉप मॉडल। आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। इसमें आपको कुछ ऐसे फीचर्स मिल रहे हैं जो इस सेगमेंट में नहीं मिलते हैं, जैसे head up display, automatic climate control, 360 degree camera और कार के लुक्स भी और बढ़िया कर दिए। बिल्ड क्वालिटी भी पुरानी baleno से और बेहतर करिए। छः एयरबैग्स आपको कार में मिल जाते हैं। और प्राइस की बात करें तो एक शोरूम प्राइस है इसकी नाइन लैक्स और ऑन रोड 10 के ऊपर जाएगी। तो एक बार इस कार को आप चेकआउट ज़रूर करें। तो भाई फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। वीडियो देखने के लिए thankyou so much.